Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Class 6 Geography के सिक्स्थ चैप्टर यानी कि major land form of the earth chapter के NCERT question and answers. बड़े ही इजी टर्म्स में हम इस सारे क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर अभी तक आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है ना तो कोई टेंशन की बात नहीं है, बस इस वीडियो को देखो और आराम से समझ जाओगे। बट स्टिल अगर आप डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हो तो बस आई बटन पे क्लिक करो और फटाफट सारे एक्सप्लेनेशन देख डालो, एकदम बड़े भाई स्टाइल में। बड़े भाई स्टाइल पता है ना, चलो कोई दिक्कत नहीं, वरना वहीं जाके देखना। तो चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं, what are the major land forms. Land form मतलब देखो, लैंड मतलब क्या होता है, जमीन, धरती, और उसके फॉर्म्स क्या क्या है अलग अलग, तो यही पूछा जा रहा है। तो मेजर कौन कौन से हैं, माउंटेन्स, प्लेट्यूज एंड प्लेन्स। बस ये तीन आपको याद रखने हैं, ठीक है, सिंपल है ना, हो, हो जाएंगे याद। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the difference between a mountain and a plateau. तो एक माउंटेन और प्लेट्यू के बीच में डिफरेंस क्या है, समझते हैं। A mountain may have a small summit and a broad base, but a plateau is flat topped table standing above the surrounding area. तो कहने का मतलब क्या है, एक माउंटेन ऐसे होते हैं जिसके जो चोटी होती है वो एकदम छोटी सी हो सकती है और बेस जो है उसका बहुत मोटा सा हो सकता है, बड़े से वो छोटे हुए आती है। बट जो प्लेट्यू होता है वो ऐसा होता है कि पूरी ज़मीन ऊपर उठ गई, समझ रहे हो ना, पूरी ज़मीन टेबल की तरह ऊपर उठ गई और बाकी ज़मीन नीचे रह गई, तो वो होते हैं प्लेट्यू। माउंटेन का आपको एक एग्जाम्पल लिखना है अच्छे मार्क्स के लिए, कुछ भी लिख दो, हिमालयन, ठीक है, आप कुछ भी जो आपके एवरेस्ट माउंटेन, कोई जो दिमाग में है, और डेक्कन प्लेट्यू आप एग्जाम्पल लिख सकते हो। Next question, what are the different types of mountain. तो कितने तरीके के माउंटेन्स होते हैं, आओ जानते हैं। सिर्फ तीन तरीके के माउंटेन्स होते हैं। पहला होता है फोल्ड माउंटेन। कौन सा? फोल्ड। तो ज़मीन जब आपस में फोल्ड हो जाती है तो ये बनते हैं। दूसरा होता है ब्लॉक माउंटेन्स। ये कब बनते हैं? जब ज़मीन बीच से टूट के थोड़ी अंदर धंस जाती है और बाकी ज़मीन ऊपर रह जाती है। And last but not the least होते हैं वोल्केनिक माउंटेन्स, जो कब बनते हैं? वोल्केनो के आसपास। वोल्केनो जब धरती में से निकलने लगता है उसके साथ साथ ज़मीन भी ऊपर उठने लगती है और वही बाद में माउंटेन्स का रूप ले लेते हैं। ओके, तो fourth question, how are mountains useful to man. Mountains का जो है वो इंसानों के लिए क्या क्या यूज है, चलो। तो mountains are useful to man in variety of ways, यानी कि बहुत तरीके के यूज हैं। पहला है mountain are store house of water which is basic need of human beings. तो माउंटेन्स को वाटर का स्टोर हाउस भी कहा जाता है। जैसे कि बहुत सारे आपको पता है ऐसे माउंटेन्स हैं जिनमें बर्फ़ जमी रहती है और बर्फ़ ही क्या होता है, वाटर का सोर्स है। बर्फ़ ही जब पिघल जाती है वो पानी बन जाता है पीने वाला, तो हेंस वो क्या है, स्टोर हाउस ऑफ वाटर है। नेक्स्ट रिजर्वायर। अच्छा, इसी को थोड़ा और डीपली समझते हैं। रिजर्वायर्स यानी कि जिसमें एरिया बहुत, मतलब रिजर्वायर यानी कि कोई भी चीज़ को इकट्ठा करने वाली जगह, जैसे कि पानी को इकट्ठा करने वाली जगह।
Are made and the water is harnessed for use of people. Water is used for irrigation and generation of hydro electricity. Irrigation बच्चों क्या होता है? खेतों में पानी देना। एंड जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी तो आपको पता है कि जो बिजली बनती है पानी से, कैसे बनती है ये आप साइंस में पढ़ोगे। Next, mountains have a rich variety of flora and fauna. Flora यानी कि फ्लोरा फौना यानी कि पेड़ और पौधे और जानवर और जीव जंतु, समझ रहे हो? तो बहुत तरीके के उसमें जानवर पेड़ पौधे मिलते हैं। Next, mountain provide an idyllic, क्या idyllic site for tourist. Mountain इसके साथ साथ एक बहुत अच्छी जगह होते हैं टूरिस्ट के घूमने के लिए। आप खुद भी मसूरी, मनाली सब जगह जाना चाहते हो ना, क्यों? क्योंकि वो अच्छे अच्छे सुंदर स्पॉट्स हैं। They visit the mountains for their scenic beauty. लोग वहाँ आते हैं उनकी सीनिक ब्यूटी को देखने के लिए। Let's move on to the fifth question, how are plains formed? कि भैया प्लेन कैसे बनते हैं, समझते हैं। Plains are generally formed by rivers and their tributaries. तो प्लेन्स को बनाने में जो सबसे बड़ा मेजर रोल होता है वो होता है रिवर्स का। कैसे होता है? रिवर जो होती है फ्लो करती है स्लोप से, पहाड़ों से, ठीक है, और अपने साथ साथ क्या करती है, पहाड़ों की जो मिट्टी है उसको बहाते हुए ले आती है। इरोड मतलब वही होता है। They carry forward the eroded material, यानी कि उनके साथ बहती हुई जो मिट्टी पत्थर है वो जाके नीचे जब प्लेन ज़मीन आती है वहाँ पे इकट्ठे होने लग जाते हैं, धीरे धीरे वो ही एकदम प्लेन बन जाते हैं, ठीक है। Then they deposit their load consisting of stone, sand and silt. तो ये तीन तरीके की चीज़ें हैं जो पानी अपने साथ लेके आता है। अलॉन्ग देयर कोर्सेज, कोर्सेज यानी कि रास्ता, in their valleys, it is from those deposit that plains are formed. Simple, ठीक है। चलो next F, why are rivers, river plains thickly populated? यानी कि रिवर के आसपास जो प्लेन होता है वहां पे इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन क्यों होती है? भाई इसके तो बहुत सारे सिंपल सी बात है, हम खुद भी गंगा के पास रहते हैं ना सब लोग। The river plain are very suitable for human habitation. ये वन लाइन आंसर है जो आपको याद करना है, बहुत सिंपल है कि रिवर के आसपास वाला जो एरिया है वो ह्यूमन के रहने के लिए बहुत ही सूटेबल है। पीपल गेट फ्लैट लैंड, पहले तो यहाँ लोगों को रहने के लिए फ्लैट ज़मीन है। फ्लैट ज़मीन मतलब भाई पहाड़ों में रहना कितना मुश्किल है ना, कभी कोई पहाड़ टूट जाता है, कभी कोई गिर जाता है, कुछ भी हो सकता है। फ्लैट में रहना बहुत ईजी है। हाउसेज, कल्टीवेशन, वहाँ पे फार्मिंग भी बहुत ईजी है। सॉइल पानी के पास बहुत ही फर्टाइल होती है, तो बहुत अच्छी खेती हो सकती है। तो पीपल यहाँ रहते हैं और अपनी ज़मीन कल्टीवेट करते हैं। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, why are mountains thinly populated? अब इसका जस्ट ऑपोजिट है, जस्ट ऑपोजिट। माउंटेन्स आर, देखो थिक, थिनली यानी कि कम पॉपुलेशन क्यों है? तो क्योंकि इसीलिए लाइफ बहुत ही डिफिकल्ट है माउंटेन्स में। Life is very difficult in mountain areas because of harsh climate. पहला, वहाँ बहुत हार्श क्लाइमेट होता है, कभी कभी बर्फ़ पड़ जाती है, कभी ओले पड़ जाते हैं, ठीक है, तो बहुत खतरनाक है।
It is difficult to grow crop, plus वहाँ की मिट्टी भी इतनी फर्टाइल नहीं है जितनी प्लेन्स की है, तो क्रॉप भी सारी नहीं उगती। प्लस वहाँ ज़मीन भी ऐसी टेढ़ी वाली ऐसी ज़मीन है ऐसी, तो वहाँ पे भाई कैसे सारा बड़ा मुश्किल हो जाता है, ऊपर नीचे करते रहो। Next, people do not prefer to live here, hence people do not, यानी कि इसीलिए लोग नहीं यहाँ रहना चाहते। टिक द करेक्ट आंसर देखते हैं। The mountains differ from the hills in terms of, अब माउंटेन और हिल में क्या डिफरेंस है? What is the difference in an mountain and a hill? तो इसका जो सारा डिफरेंस आता है वो आता है एलिवेशन में, यानी कि जो माउंटेन होते हैं वो बहुत ऐसे एकदम खड़ी चढ़ाई, चढ़ाई जिसे कहते हैं ना, समझ रहे हो, वो होती है। वहीं पे जो हिल होती है, या आप इसका येलो येलो जो मार्कर है इसका शेप देखना, ये एंड ये, ये हो गया माउंटेन, कितना ऐसा टेढ़ा था ना। वहीं पे हिल जो होते हैं वो ऐसे और ऐसे, यानी कि हिल जिस पे आप खुद पैदल पैदल भी चढ़ सकते हो। Next, glaciers are found in, glaciers कहाँ मिलते हैं? माउंटेन्स में, प्लेन्स में या प्लेट्यूज में। ग्लेशियर होता क्या है पहले तो ये समझो। जब बर्फ़ का एक बहुत बड़ा रिजर्वायर, पानी का एक बहुत बड़ा रिजर्वायर जम जाता है बर्फ़ से, मतलब बर्फ़ बन जाता है पूरा, तो उसे ग्लेशियर कहा जाता है। तो ग्लेशियर हमेशा माउंटेन्स में मिलते हैं। Clear? Next, the Deccan plateau is isolated in Kenya, Australia, India. भाई डेक्कन प्लेटेड ये आइसोलेटेड नहीं ले, एक्चुअली ये लिखा है इज लोकेटेड, ठीक है, इज लोकेटेड यानी कि डेक्कन प्लेट्यू कहाँ पे है? इंडिया में है। इंडिया का सबसे पुराना प्लेट्यू है Deccan plateau. The river Yangtze, Yangtze, ठीक है, यांगत्से फ्लो इन कौन सी कंट्री में? नाम से ही पता चल रहा है कि भाई ये तो चाइना में ही बहती होगी, यांगत्से या जो भी नाम है। An important mountain range from of Europe, Europe की एक इंपॉर्टेंट यानी कि जो आपको याद होनी चाहिए, मतलब क्वेश्चन ये है कि यूरोप में इनमें से कौन सी माउंटेन रेंज है, तो द एल्प्स जो है वो कौन सी है? यूरोप की मेन माउंटेन रेंज है। Last but not the least, fill in the blanks भी देख लेते हैं। A dash is an unbroken flat और लो एंड लेवल लैंड। एक प्लेन जो है वो अनब्रोकन यानी कि उसमें कोई टूट टूट टाट नहीं होती। फ्लैट, जब भी फ्लैट आ जाए तो आपको हमेशा आंसर लिखना है plain. Next, Himalayas and the Alps are examples of, जो हिमालय है और ये एल्प्स हैं किस तरीके के माउंटेन के एग्जाम्पल हैं? यंग फोल्ड, यंग यानी कि जो अभी नए बने हैं, यानी कि बहुत करोड़ों साल पहले के नहीं है, अभी कुछ सौ साल पहले के हैं, तो यंग फोल्ड। फोल्ड टाइप तो आपको पता ही है, फोल्ड जो ज़मीन को आपस में टकराने से बन जाते हैं। Next, dash areas are rich in minerals deposit. कौन से एरिया रिच होते हैं मिनरल डिपॉजिट में? तो प्लेट्यूज जो होते हैं ना वो उसमें हमेशा बहुत सारे अलग अलग तरीके के मिनरल्स मिलते हैं। Next, the dash is a line of mountains. एक माउंटेन्स की लाइन को हम कहते हैं रेंज ऑफ माउंटेन, जहां बहुत सारे माउंटेन्स एक साथ होते हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन है, the dash areas are most producting for farming, यानी कि फार्मिंग के लिए सबसे सूटेबल एरिया कौन से होते हैं?
डेफिनेटली प्लेन होते हैं, ठीक है। तो सिंपली हमने सारे क्वेश्चंस को मजे से डिस्कस कर लिया। अगर आपको वीडियो समझ में आ गई एंड अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, अपना फेवरेट जो चाहे कमेंट कर दो and do subscribe to the channel ऐसी और बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस देखने के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care and पढ़ते रहिए।